सो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि fetal circulation. इसके पहले हम लोगों ने पढ़ चुका है कि फीटल क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा है, फीटल डेवलपमेंट और प्लेसेंटा के बारे में इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे। तो अगर आप लोग anm second year में हैं तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है fetal circulation, second year का पार्ट है midwifery का। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपकी सारी जितने भी डाउट हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। और अगर आप लोग नोट्स बनाना चाहते हैं तो आप लोग नोट्स भी बना सकते हैं। और अगर आपके, आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम, अ, जो चैनल है उस पर जुड़ के पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भ्रूणीय रक्त परिसंचरण, जिसे हम fetal circulation इंग्लिश में कहते हैं। तो फीटल जो सर्कुलेशन होता है वो एडल्ट में पाए जाने वाले परिसंचरण से कुछ अलग होता है। जो fetal circulation होता है वो जो एडल्ट में सर्कुलेशन होता है ब्लड का, heart में, जैसे कि आप लोग को पता है कि heart रहता है, फिर दाएं अलिंद बाएं अलिंद में इस तरीके से जाता है, फिर धमनी में जाकर ब्लड जो होता है शुद्ध रक्त बहता है, अशुद्ध रक्त बहता है। तो उस तरीके से आप लोग को fetal सर्कुलेशन जो है एडल्ट सर्कुलेशन से थोड़ा अलग होता है, तो उसको आप लोग समझेंगे आज। तो देखिए, जो फीटस होते हैं ना, फीटस के फेफड़े मतलब जिसको लंग्स कहते हैं, गैसीय आदान प्रदान नहीं करते हैं। जबकि एडल्ट में क्या होता है कि जो, अ, लंग्स होते हैं वो गैसों का आदान प्रदान करते हैं। नेक्स्ट है कि फीटल लंग्स में कुल रक्त आयतन का केवल वन परसेंट ब्लड ही सप्लाई होता है। जो फीटस का लंग्स होता है उसमें कुल जितना भी रक्त का आयतन होता है उसका केवल वन परसेंट ब्लड ही सप्लाई होता है। और क्या होता है कि फीटस के लिए प्लेसेंटा ही ऑक्सीजन का स्रोत होता है, जबकि ऐसा एडल्ट में नहीं होता। एडल्ट में प्लेसेंटा का कोई रोल नहीं होता क्योंकि एडल्ट में तो प्लेसेंटा होता ही नहीं है। तो बट जो फीटस होता है उसमें प्लेसेंटा ही ऑक्सीजन का स्रोत होता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्या है कि फीटस हृदय के दाएं अलिंद में सर्वाधिक ऑक्सीजन संतृप्तता वाला रक्त पाया जाता है। तो जो फीटस के हृदय का दायां अलिंद होता है उसमें सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन वाला ऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसको कहते हैं वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट क्या है कि अम्बिलिकल वेन ऑक्सीजन तथा पोषक पदार्थ युक्त रक्त लेकर जाती है। जो अम्बिलिकल वेन होती है, अम्बिलिकल जो उसको वेन, जो अम्बिलिकल वेन होती है मतलब वेन और आर्टरी होती है ना, दो वेन होते हैं जो, अ, क्या बोलते हैं, फीटस में दो वेन होती है और एक आर्टरी होती है। तो जो अम्बिलिकल वेन होती है वही ऑक्सीजन तथा पोषक पदार्थों युक्त रक्त को लेकर जाती है, कहाँ से, प्लेसेंटा से।
अम्लाइकल आर्टरी जो होती है वो भ्रूण से तुलनात्मक कम ऑक्सीजन तथा उत्सर्जी पदार्थ जैसे यूरिया हो गया, यूरिक अम्ल हो गया, क्रिएटिनिन हो गया, ये पदार्थ प्लेसेंटा तक लेकर जाती है। देखो क्या होता है कि जो अम्लाइकल आर्टरी होती है वो ऑक्सीजन को उतना नहीं लेकर जाती प्लेसेंटा तक, प्लेसेंटा तक उतने ऑक्सीजन को नहीं लेकर जाती जितना कि अम्लाइकल वेन ऑक्सीजन युक्त ब्लड को लेकर जाने में सहायता करती है। तो इस तरीके से कुछ होता है। सो नेक्स्ट देखते हैं कि भ्रूणी रक्त परिसंचरण में सहायक मुख्य संरचनाएं कौन-कौन सी हैं। तो क्या-क्या चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो भ्रूणी रक्त परिसंचरण में सहायता करती हैं। सबसे पहला तो है अम्लाइकल वेन, अम्लाइकल आर्टरीज और foramen ovale होता है, ductus venosus होता है और ductus arteriosus होती है। तो इसका कोई हिंदी में नाम नहीं है, आपको इसको इंग्लिश में ही देखना होगा, ठीक है। अब अम्लाइकल वेन को सिरा कह सकते हैं, अम्लाइकल आर्टरी को धमनी कह सकते हैं। आर्टरी में धमनी होती है और जो अम्लाइकल वेन होता है उसका मतलब सिरा होता है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। सो क्या है कि नाभि सिरा, नाभि सिरा जिसको अम्लाइकल वेन कहते हैं इंग्लिश में, तो संख्या में कि क्या होती है, संख्या में एक होती हैं। ऑक्सीजन एवं पोषक पदार्थ युक्त रक्त प्लेसेंटा से फीटस की ओर लेकर जाने का कार्य करती हैं। अभी जो मैंने सॉरी आपको बताया ना कि अम्लाइकल आर्टरी मैंने बताया, क्या बताया आपको, अम्लाइकल वेन ही तो बताया था शायद कि दो होती हैं या एक होती हैं। तो आप लोग जान लीजिए कि अम्लाइकल जो वेन होती है वो एक होती है और अम्लाइकल आर्टरी जो होती है वो दो होती है। तो ये ऑक्सीजन एवं पोषक पदार्थ युक्त रक्त को प्लेसेंटा से, समझिएगा आप लोग, जैसे ये प्लेसेंटा हो गया तो क्या करती है कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होती है वो प्लेसेंटा ये हो गया, प्लेसेंटा से ही, प्लेसेंटा से ही तो क्या होता है कि जो हमारा बेबी होता है, हमारा फीटस होता है, इस तरीके से कुछ फीटस हो गया तो फीटस प्लेसेंटा से उसके अम्लाइक यहीं पे ऐसे जुड़ा रहता है। तो आ, क्या करती हैं ये नाभि जो सिरा है वो क्या करती है कि अम्लाइकल इसी यही प्लेसेंटा हो गया, प्लेसेंटा से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को यहाँ फीटस तक लेकर जाने का ये कार्य करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि नाभि धमनी जिसको हम अम्लाइकल आर्टरी कहते हैं, संख्या में कितने होते हैं, संख्या में ये दो होते हैं, इसको याद रखिएगा, संख्या में दो होते हैं। रक्त को फीटस से, जो ब्लड होता है वो फीटस से प्लेसेंटा की ओर लेकर आती हैं। प्रवाहित होने वाले रक्त में फीटस के उत्सर्जी पदार्थ जैसे यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन आदि पाए जाते हैं। इसमें ऑक्सीजन की मात्रा अम्लाइकल वेन की तुलना में कम होती है। देखो क्या होता है, स्ट्रक्चर के माध्यम से आपको समझाती हूँ। ये प्लेसेंटा हो गया, ये हो गया हमारा फीटस, ठीक है, चुन्नी लाल हो गए हैं मान लो। तो इनका ये हो गया यहाँ पे अम्बिलिकल। अब ये ऐसे ही प्लेसेंटा से जुड़े होते हैं। अब इसमें क्या है कि एक, एक तो हो गया वेन, एक तो हो गया वेन और दूसरा क्या हो गया, दूसरा हो गया दो आर्टरी यहाँ पाई जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ संरचना होती है। अब क्या होता है कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो रहता है उसको लेकर आने का कार्य कौन करती है? देखो जब ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड रहेगा उसको लाने का कार्य कौन करती है? उसको लाने का काम आर्टरी, जो नाभि सीरा होती है, नाभि सीरा मतलब आर्टरी वेन जो होती है, अम्बिलिकल आर्टरी जो होती है वो यहाँ से लेकर आती है क्या, ऑक्सीजन को। फिर उसके बाद जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, उत्सर्जी पदार्थ होते हैं, इन सबको यहाँ से, यहाँ से ये लेकर आई और फिर यहाँ फीटस से प्लेसेंटा तक लेकर जाने का कार्य कौन करती है? नाभि धमनियाँ मतलब अम्बिलिकल आर्टरी करती है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो foramen ovale क्या होता है? इसके द्वारा रक्त सीधे ही दाएं आलिंद से लेफ्ट आर्ट्रियम की तरफ प्रवाहित होता है। तो बस इसका foramen ovale जो होता है इस तरीके से कुछ रहता है, जैसे ये हो गया, ये हो गया, तो यहाँ foramen ovale, ओवले है, तो इसके द्वारा रक्त सीधे ही दाएं आलिंद से लेफ्ट आर्ट्रियम की तरफ प्रवाहित होता है। ductus venosus क्या होता है? तो ductus venosus जो होता है इसके द्वारा रक्त की लीवर एवं आहार नाल के अंगों को बाईपास करते हुए सीधे ही अम्बिलिकल वेन से इंफीरियर वेना कावा की ओर शंटिंग होती है। तो जो रक्त होता है इस ductus venosus की सहायता से ही क्या होता है कि लीवर एवं आहार नाल के अंगों से मतलब होता हुआ वो सीधे अम्बिलिकल वेन के इंफीरियर वेना कावा की ओर जाता है ductus venosus की सहायता से। नेक्स्ट है कि ductus arteriosus का क्या काम होता है, ductus arteriosus का क्या कार्य होता है? तो इस संरचना के द्वारा ही रक्त पल्मोनरी आर्टरी से आयोटा की ओर जाता है। तो इसी के थ्रू जो ductus arteriosus होती है, इसी के थ्रू जो पल्मोनरी आर्टरी होती है, पल्मोनरी आर्टरी से आयोटा की तरफ क्या होता है कि ब्लड जाता है। तो एक चीज़ आप लोग कमेंट में बताइएगा कि ये जो ब्लैक कलर है ये आप लोगों को इससे दिखाई दे रहा है या फिर वाइट ही रखूँ पेज का कलर वो सही है या फिर ये ब्लैक पेज सही है, ठीक है। तो इसको आप लोग कमेंट में बता देना।
अब नेक्स्ट क्या है उसको देखते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है कि भ्रूणी रक्त परिसंचरण, फीटस ब्लड सर्कुलेशन किस तरीके से होता है वो आपको मैंने अभी बताया। अब इसको थोड़ा डीप में जानते हैं। तो अम्बिलिकल वेन के द्वारा ऑक्सीजन तथा पोषक पदार्थ युक्त रक्त प्लेसेंटा से फीटस की ओर ले जाया जाता है। अम्बिलिकल वेन फीटस में अम्बिलिकल वाले स्थान से प्रवेश करती है। तो अभी आपको मैंने बताया कि ये प्लेसेंटा हो गया, ये बेबी हो गया मान लो, और ये इसका अम्बिलिकल हो गया। अम्बिलिकल के थ्रू यहाँ जुड़ा रहता है। फिर अम्बिलिकल वेन क्या करता है, प्लेसेंटा से पोषक पदार्थ और ऑक्सीजन को यहाँ लेकर जाने का कार्य करता है। इतना आप लोग जान चुके हैं। नेक्स्ट क्या है कि लीवर में पहुंचकर अम्बिलिकल वेन दो शाखाओं में विभक्त हो जाता है। जो अम्बिलिकल वेन होता है जब लीवर में पहुंचता है तो उसके दो शाखाएं हो जाती हैं। एक शाखा लीवर की ओर जाती है, एक शाखा जो होती है जान लो यहाँ लीवर है तो यहाँ लीवर की ओर जाती है, तथा दूसरी जो होती है वो पोर्टल वेन से डीऑक्सीजनेटेड रक्त प्राप्त करती है। तो दूसरी जो होती है वो पोर्टल जो वेन होती है वहाँ से मतलब जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं रहता है, जिसमें ऑक्सीजन की कमी रहती है, ऐसे ब्लड को प्राप्त करती है। तथा दूसरी सा तो पोर्टल वेन से ये जो लीवर को जाती है तथा जो मतलब पहली जो है ये लीवर को गई और यहाँ से पोर्टल वेन से क्या कि डीऑक्सीजनेटेड रक्त को प्राप्त करती है, जो कि डी जिसमें ऑक्सीजन नहीं हो रहता है वैसे ब्लड को प्राप्त करती है। तथा जो दूसरी है ये वाली क्या करती है, ductus venosus के द्वारा इंफीरियर वेना कावा से संयोजित हो जाती है। इस प्रकार ductus venosus के द्वारा अम्बिलिकल वेन में मौजूद ऑक्सीजनेटेड रक्त डीऑक्सीजनेटेड रक्त में मिक्स हो जाता है, ठीक है। दूसरी, दूसरी का ये कार्य होता है। दूसरी जो होती है वो ductus venosus जो होता है उसके द्वारा इंफीरियर वेना कावा में संयोजित हो जाती है, मतलब संकुचित हो जाती है इसी तरीके से। इस प्रकार जो ductus venosus के द्वारा अम्बिलिकल वेन में मौजूद जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, दोनों आपस में मिक्स हो जाते हैं। अब यहाँ से रक्त जो होता है वो भ्रूण के हृदय के दाएं अलिंद में पहुँच जाता है। जो रक्त होता है, जो ब्लड होता है, वो फीटस की जो heart होता है उसके दाएं अलिंद में पहुंच जाता है। इसमें ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है। जो दायां अलिंद होता है उसमें ऑक्सीजन की मात्रा अत्यधिक होती है। राइट एट्रियम से इसमें मौजूद रक्त में से लगभग पचहत्तर परसेंट, कितने परसेंट, पचहत्तर परसेंट जो रक्त होते हैं लंग्स से बाईपास करते हुए वो लेफ्ट एट्रियम में पहुंच जाते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं? देखिए क्या होता है कि जो फीटस में ब्लड होता है वो हृदय के दाएं अलिंद में पहुंचता है, फिर उसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन की मात्रा बहुत अधिक होती है। राइट एट्रियम से इसमें मौजूद रक्त से लगभग पचहत्तर परसेंट जितने ब्लड होते हैं वो लंग्स से होते हुए क्या करते हैं कि लेफ्ट एट्रियम में पहुंच जाते हैं।
फिर क्या होता है कि लेफ्ट आर्ट्रियम से पल्मोनरी वेन भी खुलती है। लेफ्ट आर्ट्रियम में ही जो पल्मोनरी वेन होती है, जो पल्मोनरी वेन होती है वो कहाँ खुलती है, वो लेफ्ट आर्ट्रियम में खुलती है, जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जाती है, जिसमें ऑक्सीजन की कमी रहती है, जिसमें ऑक्सीजन नहीं रहता है, ऐसे ब्लड को लेकर जाती है। इस प्रकार भ्रूणी हृदय के बाएँ अलिंद में foramen ovale से होकर, जो foramen ovale होता है वहाँ से होकर दाएँ आर्ट्रियम में आया हुआ अधिक ऑक्सीजन युक्त ब्लड पल्मोनरी वेन द्वारा लाए गए कम ऑक्सीजन युक्त ब्लड में मिल जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो दोनों आपस में मिक्स हो जाते हैं। अब आगे क्या होती है प्रक्रिया, तो देखो अब क्या होता है, माइट्रेट वाल्व द्वारा, अब माइट्रेट वाल्व द्वारा यह ब्लड जो होता है वो लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाता है। ठीक है, जो ब्लड होता है वो लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाता है, जहाँ से यह आयोटा में प्रवाहित हो जाता है। जो आयोटा होता है, आयोटा एक एडल्ट में भी होता है, तो आयोटा में ये प्रवाहित हो जाता है। फिर क्या होता है कि राइट आर्ट्रियम में शेष बचा जो 25% ब्लड होता है, जिसमें सुपीरियर वेना कावा द्वारा लाया गया डीऑक्सीजनेटेड रक्त भी शामिल होता है, वो क्या करता है, ट्राई ट्राइकस्पिड वाल्व के द्वारा क्या करता है कि दाएँ निलय में चला जाता है। जो 25% ब्लड बचा रहता है वो सुपीरियर वेना कावा द्वारा लाए गए डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसमें ऑक्सीजन नहीं रहता है, तो वैसे में ट्री ट्राइकस्पिड वाल्व के द्वारा वो क्या करता है कि दाएँ निलय में चला जाता है। सो, थोड़ा ये हार्ड टॉपिक है, ये जल्दी एक बार में समझ में नहीं आता, मुझे पता है, बट आप लोग एक दो बार देखोगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। ये जो सबसे हार्ड टॉपिक मुझे लगता है कि पूरे midwifery का यही समझना है कि फीटस fetal circulation, ठीक है। तो fetal blood circulation जल्दी समझ में किसी को नहीं आता है, बट आप लोग दो तीन बार देखोगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। अब क्या होता है कि वेंट्रिकल में संकुचन होने पर लेफ्ट, लेफ्ट वेंट्रिकल में मौजूद अधिक ऑक्सीजन युक्त जो आयोटा में प्रवाहित हो जाता है, जो ब्लड जो रहता है वो आयोटा में प्रवाहित हो जाता है, जहाँ से यह शरीर के विभिन्न अंगों को रक्त आपूर्ति करता है। जबकि दाएँ निलय में क्या होता है, दाएँ निलय में मौजूद तुलनात्मक कम ऑक्सीजन युक्त रक्त पल्मोनरी आर्टरी से प्रवाहित हो जाता है।
वेंट्रिकल के संकुचन होने पर क्या होता है कि लेफ्ट वेंट्रिकल में जितने भी मौजूद ऑक्सीजन युक्त ब्लड होते हैं वो आयोटा में प्रवाहित हो जाते हैं। फिर यहाँ से शरीर के विभिन्न अंगों तक जहाँ भी रक्त की कमी होती है उनको पूरा करते हैं। जबकि क्या होता है कि दाएँ निलय में जो होता है वो मौजूद जितने भी तुलनात्मक ऑक्सीजन युक्त, जैसे कि जिसमें कम ऑक्सीजन रहता है, तो कम ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होते हैं वो पल्मोनरी आर्टरी से प्रवाहित हो जाते हैं। देखो, पल्मोनरी आर्टरी से प्रवाहित ब्लड में से अधिकांश जितने भी ब्लड होते हैं वो लंग्स को बाईपास करते हुए ductus arteriosus नामक संरचना द्वारा डिसेंडिंग आयोटा में मिक्स हो जाते हैं। ठीक है, तो पल्मोनरी आर्टरी से जितने भी प्रवाहित ब्लड होते हैं वो अधिकांश ब्लड लंग्स से होते हुए ductus arteriosus जो एक संरचना होती है उसके द्वारा डिसेंडिंग आयोटा में मिक्स हो जाते हैं। फिर क्या होता है कि डिसेंडिंग आयोटा से इस मिश्रित रक्त का कुछ भाग शरीर के निचले अंगों को सप्लाई हो जाता है, जबकि जितने बचे हुए ब्लड होते हैं अम्बिलिकल आर्टरी द्वारा प्लेसेंटा को पहुंच जाते हैं। अब देखो इसमें क्योंकि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो रहता है वो फिर ऑक्सीजनेटेड होने के लिए प्लेसेंटा तक पहुंच जाता है। तो इस तरीके से कुछ संरचना होती है। अब क्या होता है, अब जन्म के बाद होने वाले परिवर्तन, अब जन्म के बाद इनमें क्या-क्या परिवर्तन हो जाते हैं उनको हम जानते हैं कि पहले जन्म के पहले जब फीटस जो होता है वो गर्भ में होता है तो कैसी संरचना होती है, उसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन इस तरीके से होता है। बट जब जन्म हो जाता है वो बाहरी इन्वायरमेंट में आ जाता है तो उसके अंदर क्या चेंजिंग होती है उसको हम लोग जानते हैं। तो जन्म के बाद होने वाले परिवर्तन क्या है, प्लेसेंटा द्वारा ब्लड बंद हो जाना। जैसे कि प्लेसेंटा से जो होता है, क्योंकि प्लेसेंटा तो कट हो जाता है, अम्बिलिकल कॉर्ड कट हो जाता है, तो प्लेसेंटा जो होता है वो निकल जाता है बाहर। तो प्लेसेंटा और बेबी के मध्य कोई भी ऐसी बॉन्डिंग नहीं रह जाती है, तो उनका जो पहले सर्कुलेशन होता रहता है अब उनका कुछ रोल नहीं रहता है प्लेसेंटा का। तो इसलिए प्लेसेंटा द्वारा ब्लड बंद हो जाने तथा श्वसन की क्रिया की शुरुआत के कारण जन्म के पश्चात ही शिशु के रक्त परिसंचरण तंत्र में कुछ परिवर्तन होते हैं। तो जब बच्चा पैदा होता है तो उसके अम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू वो कट कर दिया जाता है, प्लेसेंटा अलग हो जाता है। तो उसके लिए उसे सांस लेने के लिए पहले तो प्लेसेंटा से लेता था सब कुछ, अपनी हो सकता है जो न्यूट्रिशन है, जो उत्सर्जी पदार्थ है, सब कुछ उसी के थ्रू निर्वाह होती थे। बट जब अब कट हो जाएगा तो उसके अंदर भी तो कुछ चीज़ें जो जैसे कि ये सब चीज़ें जो होती थी अब उसके अंदर ये सब चीज़ें होनी चाहिए, तभी तो वो जीवित रह पाएगा, नहीं तो वो कैसे ही जीवित रहेगा। तो क्या-क्या चेंजिंग होती हैं उनको हम लोग जानते हैं।
सो फर्स्ट है कि अम्बिलिकल आर्टरीज का अवरुद्ध होना। तो अम्बिलिकल आर्टरी जो होती है वो कार्यात्मक रूप से तो जन्म के तुरंत बाद अवरुद्ध हो जाती है, मतलब बंद हो जाती है, काम करना बंद हो जाता है, जबकि संरचनात्मक रूप से जन्म के दो तीन मंथ पश्चात ये बंद हो जाती है। तो देखो कार्यात्मक मतलब क्रियात्मक रूप से क्या होती है कि जन्म के तुरंत बाद ख़त्म हो जाती है, बट एक जैसे कि पूर्ण रूप से अगर देखें संरचना जो होती है उसकी, जो संर क्रिया काम करना तो बंद कर देती है, कार्यात्मक और संरचनात्मक आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा, तो कार्य करना तो वो पूर्ण रूप से बंद कर देती है जन्म के तुरंत बाद ही, बट जो उसकी संरचना बनी होती है, संरचना मतलब स्ट्रक्चर ऐसे जो जो बना रहता है, वो क्या करता है कि वो दो से तीन महीने लग जाते हैं, उसके बाद वो बंद होती है। नेक्स्ट है कि अम्बिलिकल वेन का अवरुद्ध हो जाना। तो अम्बिलिकल वेन जो होती है वो, तो अम्बिलिकल वेन के अवरुद्ध हो जाने के कुछ समय पश्चात अवरुद्ध हो जाती है। जो सॉरी जो अम्बिलिकल वेन होती है वो अम्बिलिकल आर्टरी के अवरुद्ध, मतलब अम्बिलिकल आर्टरी जब काम करना बंद कर देती है तो उस, उसके कुछ समय बाद ही, उसके कुछ समय बाद ही क्या होता है कि ये भी काम करना बंद कर देती है। फिर यह लिगामेंट टेरेस में बदल जाती है, या जो ये लिगामेंटम टेरेस में बदल जाती है। जो अम्बिलिकल वेन होती है वो लिगामेंट टेरेस में बदल जाती है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो बेबी होता है उसका अम्बिलिकल थोड़ा बड़ा हुआ हुआ रहता है, क्योंकि थोड़ा बड़ा कट किया जाता है जिससे कि ब्लड ज़्यादा ना बहे, तो इसी में अम्बिलिकल वेन और अम्बिलिकल आर्टरीज उपस्थित होती हैं। सो नेक्स्ट है कि ductus arteriosus का अवरुद्ध होना। तो ये कार्यात्मक रूप से तो पल्मोनरी सर्कुलेशन के स्थापित हो जाने के तुरंत बाद ही अवरुद्ध हो जाती है, तुरंत ही बंद हो, जब पल्मोनरी सर्कुलेशन स्टार्ट हो जाता है तो ये काम करना बंद कर देती है। इसका भी यही है कि हालांकि संरचनात्मक रूप से एनाटॉमिकली ये क्या होता है कि जन्म के दो तीन माह के बाद बंद होता है, अवरुद्ध होता है। अवरुद्ध हो जाने के बाद ये भी लिगामेंटम आर्टरियोसिम में बदल जाता है। नेक्स्ट है कि ductus venosus का अवरुद्ध हो जाना। तो ये भ्रूणावस्था के दौरान अम्बिलिकल वेन को इंफीरियर वेना कावा से जोड़ता है, जो जन्म के बाद क्या करती है, जो जन्म के बाद अवरुद्ध हो जाती है, और ये भी क्या करती है कि लिगामेंट विनोजम में बदल जाते हैं, ये भी लिगामेंट विनोजम में बदल जाते हैं। एक और है, कौन सा है, फोरामेन, foramen ovale, अभी आपने आगे देखा था foramen ovale, ठीक है। तो ये क्या करता है, तो ये कार्यात्मक रूप से ये जन्म के तुरंत बाद ही बंद हो जाता है, बट इसका भी यही है कि संरचनात्मक रूप से इसकी जो संरचना बनी होती है वो बारह महीने के बाद अवरुद्ध हो जाती है और यह फोसिया, फोश या फोसा ओवलीज में बदल जाता है।
तो इस तरीके से कुछ होता है कि इनमें इनमें जो प्लेसेंटा के थ्रू जब होता रहता है सर्कुलेशन, उसके बाद जो सर्कुलेशन होता है जब फीटस रहता है गर्भावस्था में तब उसका सर्कुलेशन कैसा होता है, जब फीटल बाहर न्यू बॉर्न न्यू बॉर्न हो जाता है तब उसका सर्कुलेशन क्या कैसा होता है और किस तरीके से उसके अंदर चेंजिंग आती है, तो ये सब चीज़ें हैं। तो वो जो बच्चे होते हैं जब रोना स्टार्ट कर देते हैं तो उनके अंदर ऑक्सीजन का निर्वाह होने लगता है, उनके लंग्स जो होते हैं वो कार्य में आ जाते हैं। जब तक बच्चा नहीं रह रोता है तो उसके जो ऑक्सीजन जो सॉरी जो लंग्स होते हैं वो कार्य में नहीं आए रहते हैं, तो उस वजह से बच्चा सांस नहीं ले पाता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि बच्चे का रोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे उसके जो लंग्स हैं जब वो रोता है तो वो कार्य में आने आ जाते हैं और वो फिर अपना ऑक्सीजन का निर्वाह वगैरह करने लगते हैं। तो सो आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा लगा हो तो लाइक करें और नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक चीज़ है कि आप लोगों को ये वाइट पेज अच्छा लग रहा है या फिर आप लोगों को सॉरी ये ब्लैक पेज अच्छा लग रहा है, इस पर अच्छे से दिख रहा है या नहीं, ये आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा। और अगर आपको वाइट पेज पे पढ़ना है तो वो भी बता दीजिएगा। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री राम।